अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। पनीर की रेसिपी तो आपने कई बार बनाकर खाई होगी, मगर क्या कभी आपने अफ़गानी पनीर की रेसिपी बनाकर खाई है? अगर खाई है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर नहीं बनाई है कभी तो इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिएगा, और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा। ये रेसिपी देखने में जितनी ज़्यादा टेस्टी है, खाने में उतनी ही ज़्यादा मज़ेदार है, और बनाने में तो इतनी आसान है कि अगर आपने इसे एक बार बनाकर ट्राई कर लिया ना तो इंशाल्लाह आप इसे हर हफ्ते बनाना पसंद करोगे। चलिए जी, तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वीडियो देखने के बाद आप लाइक और सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, जबकि ये दोनों ही चीज़ें बिल्कुल फ्री हैं। मैं इस रेसिपी को चार से पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने लिया है यहाँ पर दो सौ ग्राम के करीब पनीर। ये पनीर मेरे घर का बना हुआ है, आप चाहें तो आप इसे मार्केट से भी मंगा सकते हैं। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप जब भी पनीर की कोई भी रेसिपी बनाएं तो आपको ताज़े पनीर का ही इस्तेमाल करना है। तो मैंने यहाँ पे 200 ग्राम पनीर लिया है और इसको इस तरह से मैंने लंबे लंबे ट्यूब्स में कट कर लिया है। आप चाहें तो आप इसे छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं। अब इसे मैरिनेट करने के लिए हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच के करीब नमक और आधा चम्मच के करीब ही हम इसमें कुटी हुई काली मिर्ची ऐड कर देंगे, और साथ में हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हरा धना। अब इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे एक से डेढ़ चम्मच भर के कुकिंग ऑयल। जो भी कुकिंग ऑयल आप खाना पसंद करते हैं बस वही ऑयल आप इसमें इस्तेमाल कर लें। एक चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इन सारी ही चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे हल्के हल्के हाथों से, ताकि जो हमारे पनीर के पीसेस हैं ये टूटे नहीं और आसानी से सारे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएं। पनीर और मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए साइड में रख देंगे ढक करके, ताकि ये सारे ही मसालों का टेस्ट इस पनीर में अच्छे से आ जाए। तो चलिए, जब तक कि हमारा पनीर अच्छे से मैरिनेट होता है तब तक कि हम इसके मसाले फ्राई कर लेते हैं। इसके मसाले फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब इसमें हम एक चम्मच के करीब ऑयल ऐड कर देंगे और जैसे ही हमारा ऑयल अच्छे से गर्म होता है हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में मैंने लिया है तीन से चार हरी मिर्चें, दो बड़े साइज़ की स्लाइस की हुई प्याजें, दो इंच का अदरक का टुकड़ा और दस से बारह कलियां लहसुन की। अदरक और हरी मिर्चों को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है ताकि ये हमारे मसालों के साथ अच्छे से फ्राई हो सके। अब इन मसालों को हम दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे, इसी तरह से चलाते हुए इनका हल्का सा कलर चेंज होने तक। देखिए, मैंने इन मसालों को सिर्फ दो मिनट के लिए ही मीडियम फ्लेम पे फ्राई किया है और इनका हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा हरा धना ऐड कर देंगे। तो हरे धने को मैंने बिना काटे ही इसमें ऐड कर दिया है। तो आपको ये कब करना है, जबकि आप गैस को बंद करने वाले हों, बस तभी आपने इसमें हरा धना ऐड कर देना है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हरे धने को डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पाँच से सात सेकंड के लिए अच्छे से चला लेना है ताकि ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। और अब हम गैस को बंद कर देंगे।
देखिए, जैसे ही हमारे मसाले अच्छे से ठंडे हो जाते हैं, हम इसको मिक्सी जार में डाल देंगे और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधा कप के करीब ताज़ा दही। आप जब भी इस रेसिपी को बनाएं तो आप इसमें ताज़े दही का ही इस्तेमाल करें और इन मसालों को ठंडा होने के बाद ही आप पीसें। और अब दही डालकर हम इसको अच्छे से पीस लेंगे। तो देखिए, मैंने इस तरह से इन मसालों का पेस्ट बना लिया है। काफ़ी बढ़िया कलर आया है हमारे मसालों का। आप देख सकते हैं कितने बारीक पिस चुके हैं ये। तो अब इन मसालों को रख देंगे हम साइड में और यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा सा पेन, उसको अच्छे से गर्म कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच के करीब देसी घी। अगर आपके पास बटर है तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं, उससे इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। घी के अच्छे से गर्म होते ही हम इसमें वही पनीर ऐड कर देंगे जिसे हमने मैरिनेट करके रखा था। पनीर को भी हमें मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है, बार बार थोड़ी थोड़ी देर में अलटते पलटते हुए। तो ये देखिए, पहले तो हम इसको अच्छे से फैला देंगे पूरे पैन में ताकि ये अच्छे से फ्राई हो सके। हमें इस पनीर का भी हल्का सा कलर आने तक इसको फ्राई कर लेना है।
पेन में पनीर को डालते ही माशाल्लाह से इतनी अच्छी खुशबू आने लगी है देसी घी और पनीर के मसालों की।
देखिए, पनीर को पैन में डालने के बाद हमें इन्हें ऐसे ही नहीं छोड़ देना है, बल्कि हमें इन्हें थोड़ी थोड़ी देर में पलटते रहना है ताकि इनमें हर तरफ से एक अच्छा सा कलर आ सके। देखिए, तकरीबन दो से तीन मिनट के टाइम में ही हमारा जो पनीर है वो बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है और इसका कलर भी माशाल्लाह से कितना बढ़िया आया है। तो अब हम इसको साइड में रख देंगे और इसके मसाले तैयार कर लेंगे। तो इसके मसाले तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब उसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच भर के ऑयल और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे एक तेज़पान का पत्ता, जिसको मैंने चार पीसेस में कट करके रख लिया था। और अब इसके साथ ही हम इसमें एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, तीन से चार लौंगे और आठ से दस हम इसमें काली मिर्चें ऐड कर देंगे। इनको हल्का सा हम फ्राई होने देंगे और इसके साथ ही हम इसमें वो मसाले ऐड करेंगे जिन्हें हमने पीस कर रखा था। अदरक, लहसुन, प्याज और हरी मिर्च का जो मसाला हमने फ्राई करके पीस के रखा था ना, ये वही मसाला है। अब इस बोल में हम थोड़ा सा पानी लेंगे और सारे मसालों को इकट्ठा करके हम इसमें फिर से डाल देंगे। अब इस पानी को डालने के बाद हम इन मसालों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इन्हें इसी तरह से चलाते हुए पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। फुल फ्लेम पे आप इस रेसिपी को ना बनाएं, वरना जो आपका मसाला है उसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो फटाफट से जाके चैनल को subscribe कर लें ताकि मेरी हर नई रेसिपी आपको सबसे पहले देखने को मिले, वो भी फ्री में। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक भी कर सकते हैं और अगर पसंद ना आए तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। तकरीबन एक मिनट के लिए इस मसाले को अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो एक चम्मच के करीब मैंने इसमें भुने पीसे ज़ीरे का पाउडर लिया है, एक चम्मच ही लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच के करीब मैंने इसमें नमक लिया है। नमक और मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब इन मसालों को हम दो मिनट के लिए अच्छे से चलाते हुए भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे। हाँ, आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इन मसालों में से छींटे बहुत ज़्यादा लगते हैं, तो हो सके तो आप इसे ढक करके ही भूनें। तो देखिए, मैंने भी इसका लिड लगा दिया है और अब इसको हम इस तरह से ढक करके भूनेंगे थोड़ी थोड़ी देर में चेक करते हुए। देखिए, एक से डेढ़ मिनट हो चुका है। अब हम अपने मसालों को चेक कर लेते हैं। तो लिड हटाते ही माशाल्लाह से इतनी अच्छी खुशबू आ रही है मसाले में से और ये नीचे बिल्कुल भी नहीं चिपका है। आप देख सकते हैं। एक बार इसको हम अच्छे से चला देंगे और अब हम इसमें एक चम्मच के करीब धने का पाउडर भी ऐड कर देंगे, क्योंकि हमने पहले धने का पाउडर नहीं ऐड किया था इसमें। धना पाउडर डालने से मसाला बहुत जल्दी नीचे चिपकने लगता है, इसलिए इस रेसिपी में धने को बाद में ही डाला जाता है। धना पाउडर डालने के बाद एक बार फिर से हम इसको ढक करके पकाएंगे तकरीबन एक मिनट के लिए। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो नीचे ना चिपकें। देखिए तकरीबन एक मिनट में ही हमारे मसालों का जो पानी है वो ख़त्म हो चुका है और माशाल्लाह से बहुत अच्छे तरीके से हमारा मसाला जो है वो भुना चुका है। तकरीबन तीन मिनट का टाइम लगा है इस मसाले को अच्छे से भुनाने के लिए। एक बार इस मसाले को हम अच्छे से चला देंगे और अब हम इसमें ऐड कर देंगे पनीर के पीसेस और पनीर के साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे आठ से दस काजू। तो काजू को मैंने एक में से दो पीस करके अलग अलग रख लिया था। काजू डालना इस रेसिपी में एकदम से ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप इसमें ज़रूर डाल दीजिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक बार इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। आप जितनी भी पतली ग्रेवी खाना पसंद करते हैं बस उतना ही दूध इसमें ऐड कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पे दो कप भर के दूध का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास मलाई वाला क्रीम वाला दूध है तो आप वो भी इसमें शामिल कर सकते हैं, उससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया आएगा। और अगर नहीं है तो फिर आप इसमें सादे दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी दूध वाले कप में मैंने आधा कप पानी लिया है और उसको भी अब हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहे तो आप इसमें सिर्फ आधा कप के करीब पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी का पाउडर, जिसे मैंने हाथों से अच्छे से क्रश करके रखा था, और उसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच के करीब का गरम मसाला।
एवरेस्ट
जब भी आप इस रेसिपी को बनाएं तो या तो एवरेस्ट का ही गरम मसाला लें या फिर आप इसमें केच का गरम मसाला भी ले सकते हैं। बस आपने घर का गरम मसाले का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि घर के गरम मसाले से इसमें रेस्टोरेंट जैसा फ्लेवर नहीं आ पाएगा। चलिए जी, तो तकरीबन सारी ही चीज़ें हमने इस रेसिपी में ऐड कर दी हैं। बस इसमें एक उबाल आने का हमें वेट करना है और जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाता है हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप भी इस आसान सी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और टेस्ट करने के बाद मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपसे ये रेसिपी कैसी बनी है। मुझे फॉलो करते हुए इस रेसिपी को बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपकी रेसिपी भी बहुत अच्छी बनेगी, बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए गर्मा गर्म इसे सर्व कर लेते हैं। माशाल्लाह से कितना बढ़िया लुक आया है हमारी रेसिपी का। वीडियो पसंद आई हो तो इसे एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।